मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर नजर रखें।
दिल्ली एनसीआर में फिर होगी बारिश। यूपी, उत्तराखंड और पंजाब समेत इन राज्यों में गिरेंगे ओले। आपको बता दें, उत्तर पश्चिमी भारत में एक बार फिर मौसम बदलने वाला है। मौसम विभाग ने बताया कि आज से उत्तर पश्चिमी के कई राज्यों में बारिश और ओलावृष्टि होने का अनुमान है। इसके अलावा 31 मार्च को बिहार, झारखंड, ओडिशा, पश्चिम बंगाल और सिक्किम में बारिश होने की संभावना है। दक्षिण भारत में कब होगी बारिश? आईएमडी ने बताया कि 31 मार्च तक तटीय आंध्र प्रदेश और यनम, तेलंगाना, रायलसीमा, कर्नाटक, तमिलनाडु, पुडुचेरी और केरल में गरज और बिजली के साथ हल्की से मध्यम बारिश की संभावना है। उत्तरकाशी, रुद्रप्रयाग, चमोली, बागेश्वर और पिथौरागढ़ में हल्की बारिश के आसार हैं। मैदानी इलाकों में मौसम शुष्क रहने के साथ ही तापमान में भी बढ़ोतरी होने की संभावना है। उत्तराखंड में आज मौसम का मिजाज फिर बदल सकता है। मौसम विभाग ने उत्तरकाशी, रुद्रप्रयाग, चमोली, बागेश्वर और पिथौरागढ़ में भी हल्की बारिश होने की संभावना जताई है। अधिक ऊंचाई वाले स्थानों पर हल्की बर्फबारी भी हो सकती है। हालाँकि दून सहित अन्य मैदानी इलाकों में मौसम साफ़ रहने का अनुमान है। केदारनाथ यात्रा की तैयारियों में मौसम खलल डाल रहा है, जिससे प्रशासन की चिंता बढ़ा दी है। बर्फ़ के कारण धाम में यात्रा व्यवस्थाओं को लेकर एक भी काम शुरू नहीं हो पा रहे हैं। पैदल मार्ग भी बीते एक माह में दूसरी बार बर्फ़ साफ़ करनी पड़ रही है। ऐसे में गिनती के दिनों में व्यवस्थाएँ जुटाना किसी चुनौती से कम नहीं है। मार्च में बारिश पिछले दो साल का रिकॉर्ड तोड़ चुकी है। वहीं मार्च के अंतिम दिनों में दो साल बाद ऐसा सुहावना मौसम लोगों को मिल रहा है। मार्च के अंत में सुहाने मौसम की लोग कल्पना नहीं कर पा रहे हैं। इस बीच पूर्वानुमान बता रहे हैं कि यही मौसम अगले कुछ दिनों तक बना रहेगा। मार्च के अंतिम दिनों में भी बारिश तापमान गिरा रहेगा। मौसम को अधिकतम तापमान सोमवार एक बार फिर गिरकर 30 डिग्री से नीचे उनतीस डिग्री दशमलव तीन डिग्री पर सिमट गया। ये सामान्य से तीन डिग्री कम है। हिमाचल प्रदेश के सभी क्षेत्रों में मंगलवार को मौसम साफ़ रहने का पूर्वानुमान है। बुधवार से प्रदेश के कई क्षेत्रों में बारिश और बर्फबारी की संभावना है। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला में आज शाम से प्रदेश में पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने के आसार जताए गए हैं। 31 मार्च तक मौसम खराब बना रहने का पूर्वानुमान है। राजधानी शिमला सहित प्रदेश भर में धूप खिली। मौसम साफ़ बना रहने के साथ ही प्रदेश के अधिकतम तापमान में हल्की बढ़ोतरी दर्ज हुई है। उत्तर प्रदेश में बीते कुछ दिनों से मौसम का मिजाज बदला हुआ है। इस दौरान सर्द सिहरन का एहसास भी हो रहा है। मौसम के बदलते मिजाज के साथ अगले दो दिन में एक बार फिर से बारिश की संभावना जताई है। मौसम विभाग ने उत्तर प्रदेश के पश्चिम क्षेत्र के जिलों में बारिश, ओलावृष्टि और आंधी तूफ़ान की आशंका को लेकर किसानों को अलर्ट रहने को कहा है। मिलते हैं इसी प्रकार के अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।